Controversies, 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 ऐसे बड़े बड़े मुकाबलों में छोटी छोटी कंट्रोवर्सीज तो चलती रहती है, मगर ऐसी कौन सी कंट्रोवर्सी हो गई जिसके लिए पूरी की पूरी वीडियो बनानी पड़ गई। तो स्वागत है आप सभी का sportz buzz के इस चैनल में, और ऐसी एक कंट्रोवर्सी के बारे में बात करेंगे जिसमें थोड़ी सी जो स्पोर्टमैन स्पिरिट है उसको भी हर्ट करा है कहीं ना कहीं यहाँ पे प्लेयर्स ने, और कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा बुरा भी फील हुआ है ऐसे प्लेयर के लिए जो Time Out हो गए थे। जी आपने सही सुना, आपने सुना भी होगा इसके बारे में। Angelo Matthews जो है वो Time Out हो गए थे यहाँ पे, और भाई world cup में ये पहले ऐसे प्लेयर बन चुके हैं जो एक्चुअल में Time Out हो गए थे। अब ये Time Out का फिनोमिना क्या होता है, किस हिसाब से प्रोसेस चलता है और उस दिन वहां पे क्या हुआ था, वो सब मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। तो बेसिकली एक world cup में या फिर ओडीआई फॉर्मेट में जो टाइम होता है जब विकेट गिर जाती है नए बैट्समैन के आने के, तो 2 मिनट के अंदर अंदर नया बैट्समैन आ जाना चाहिए क्रीज पे और बॉल फेस करने के लिए तैयार होना चाहिए। अब Angelo Matthews जब फील्ड पे आए थे तब ऑलरेडी 1 मिनट 50 सेकंड हो चुके थे वहां पे। अब उसके बाद उन्होंने थोड़ी सी बात बात करी अपने नॉन स्ट्राइकर से। वहां पे जो अंपायर थे रिचर्ड इलिंगवर्थ, उन्होंने Angelo Matthews को बोला वहां पे कि आपके पास सिर्फ 30 सेकंड बचे हुए हैं, तो फटाफट से अपना स्टांस लीजिए और बॉल फेस करने के लिए तैयार हो जाइए। वो वहां पे गए, मगर फिर से वही हेलमेट की कंट्रोवर्सी, वो हेलमेट का स्ट्रैप उनका टूट गया था तो वो लगाने में बैठे हुए थे वो। अब किसी ने भी इस चीज पर ध्यान नहीं दिया, मगर वहां से जो रिचर्ड साहब ने, जो अंपायर थे ऑन फील्ड अंपायर, उन्होंने अंदेशा दे दिया था। उस टाइम पे शाकिब को पता चल गया था कि Time Out वाला सिचुएशन बन रहा है, तब उन्होंने कुछ नहीं बोला। जैसी टाइम लिमिट एक्सीड हो गया था वैसे शाकिब ने अपील कर दी और अंपायर ने वापस से कंफर्म करा कि आप सचमुच अपील करना चाहते हैं। तभी शाकिब ने बोला कि जी हाँ, मैं अपील करना चाहता हूं, और अंपायरों ने Angelo Matthews को वहां से बाहर कर दिया। Angelo Matthews ने बहुत यहाँ पे हाथ जोड़े, बहुत रिक्वेस्ट करी कि आप देख रही हैं सेफ्टी इशू है, यहाँ पे मेरा हेलमेट थोड़ा सा मैलफंक्शन हो गया था, इसीलिए मैं ज्यादा टाइम लगा रहा हूँ। मगर भाई रूल तो रूल है, रूल को कोई नहीं बदल सकता। अब इसी रूल की वजह से, ऐसे कुछ रूलों की वजह से तो भाई वहां पे इंग्लैंड अपना world cup जीती थी पिछली बार, मगर यहाँ पे Angelo Matthews को जाना पड़ा। आपने देखी होगी क्लिप में कि Angelo Matthews कितने ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड थे। मगर ये पहली बार नहीं हुआ, एक बार ऐसा ही हुआ था साउथ अफ्रीका में। साउथ अफ्रीका में टेस्ट मैच चल रहा था, इंडिया के जो कैप्टन थे Sourav Ganguly, वो ऑलमोस्ट Time Out हो गए थे, मगर फिर भी उन्हें बचा लिया गया था। इसे हम कहते हैं स्पोर्टमैन स्पिरिट। अब वहां पे ये था कि विकेट गिर गया था, अब Sourav Ganguly वहां पे फटाफट से तैयार होके गए, फील्ड पे गए। अब टेस्ट में 3 मिनट का Time Out होता है, 3 मिनट से भी ज्यादा एक्सीड कर दिया। वहां पे जो साउथ अफ्रीका के कप्तान थे ग्रेम स्मिथ, उन्होंने अपील नहीं करी। उन्होंने बोला कि इस तरह से मैं किसी बैट्समैन को आउट नहीं करना चाहता, ये रूल है तो रूल रहेगा, मगर बिना मेरे अपील के ये रूल वैलिड नहीं है। तब उन्होंने वहां पे स्पोर्टमैन स्पिरिट दिखाई और उन्हें वहां पे बचा लिया था। कहीं ना कहीं लोग बहुत ज्यादा यहाँ पे टॉलरेट कर रहे हैं, बहुत ज्यादा ट्रोल कर रहे हैं यहाँ पे शाकिब को कि उनके अंदर बिल्कुल भी स्पोर्टमैन स्पिरिट नहीं है। ये एक बार नहीं, ये बहुत बार हुआ है, क्योंकि बांग्लादेश के जो स्किपर है वो स्पोर्टमैन स्पिरिट में विश्वास नहीं रखते। और हुआ क्या, श्रीलंका वाले यहाँ पे नाराज हो गए, जब हाथ मिलाना था तब भी उन्होंने हाथ नहीं मिलाया, और इस हिसाब से Angelo Matthews को बिना बैटिंग करे वहां से चला जाना पड़ा। अब ये भी लोग कह रहे हैं कि Angelo Matthews अगर वहां पे बैटिंग करते तो आराम से यहाँ पे श्रीलंका जीत सकती थी। वैसे मेरी बात तो अलग है, आप लोग बताइए कि ये जो साकिब ने किया वो अच्छा किया था, बुरा किया था, जो भी किया था, जो भी आपके ओपिनियन है आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताना। और बस यार इतनी थी वीडियो, मिलते हैं अगली वीडियो में।